नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ अंशिता श्रीवास्तव। इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आइए देखते हैं सुर्खियाँ। महाराष्ट्र के सियासी विवाद की सभी याचिकाओं पर एक साथ सुनवाई करेगा सुप्रीम कोर्ट। किसकी होगी शिवसेना, इस पर 27 सितंबर को आ सकता है फैसला। bharat jodo yatra पर कन्हैया कुमार का बड़ा दावा, बोले लालकृष्ण आडवाणी की रथ यात्रा सत्ता के लिए थी, लेकिन कांग्रेस की bharat jodo yatra सत्य के लिए है। सोशल मीडिया अकाउंट को निलंबित करने के मामले में दिल्ली हाईकोर्ट में हुई सुनवाई। केंद्र ने दिल्ली हाईकोर्ट में कहा, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को रेगुलेट करने पर पेश करेंगे रूपरेखा। बाजार में आज फिर दर्ज की गई गिरावट। सेंसेक्स एक सौ अड़सठ अंकों की गिरावट के साथ उनसठ हजार उनतीस पर हुआ बंद। निफ्टी इकतीस अंक फिसलकर सत्रह हजार छह सौ चौबीस पर हुआ बंद। तो ये थी सुर्खियां और अब बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की, और वो है कांग्रेस की bharat jodo yatra, जिसका आगाज हो चुका है और इस यात्रा ने बीजेपी के साथ-साथ कांग्रेस के विरोधियों में भी खलबली मचा दी है। तो क्या रहा आज rahul gandhi का कार्यक्रम, इस खबर पर करेंगे विस्तार से चर्चा। वहीं आज मोदी सरकार ने एक ऐसा फैसला लिया जिस पर विपक्ष को उस पर हमलावर होने का मौका मिल गया। तो क्या है सरकार का फैसला, इस पर भी करेंगे बात। साथ ही आज नीतीश के दिल्ली दौरे का तीसरा दिन था, तो आज किससे मिले नीतीश, ये भी जानेंगे। इसके अलावा बात होगी देश के कई राज्यों में आज केंद्रीय जांच एजेंसियों की हुई छापेमारी की भी, साथ ही झारखंड में मची उथल-पुथल पर भी होगी चर्चा। इन तमाम बड़ी खबरों के अलावा और भी अहम खबरों पर है हमारी नजर। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर से। तो दोस्तों, आज से bharat jodo yatra का आगाज हो चुका है। कांग्रेस की ये यात्रा 150 दिन में 3570 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। ये यात्रा कश्मीर पहुंचकर समाप्त होगी, जिसकी शुरुआत कन्याकुमारी से शाम साढ़े चार बजे के बाद शुरू हुई है। कौन-कौन रहा यात्रा में शामिल, क्या रहेगा यात्रा का शेड्यूल, यात्रा से जुड़ी सारी जानकारी जानने के लिए देखिए ये खास रिपोर्ट।
आज का दिन न सिर्फ rahul gandhi के लिए बल्कि कांग्रेस के लिए भी काफी खास है। उदयपुर में हुए चिंतन शिविर में राहुल ने जिस यात्रा का ऐलान किया था, आज वो यात्रा कन्याकुमारी से शुरू हो चुकी है। कांग्रेस ने इस यात्रा को सफल बनाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी है। आज शाम साढ़े चार बजे के बाद कन्याकुमारी से कांग्रेस की bharat jodo yatra शुरू हुई। कांग्रेस की bharat jodo yatra का आगाज हो गया है। द्रमुक अध्यक्ष और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने bharat jodo yatra की शुरुआत के दौरान कांग्रेस नेता rahul gandhi को राष्ट्रीय ध्वज सौंपा। दोनों नेताओं ने तिरंगे को सलामी दी। 3570 किलोमीटर की ये यात्रा 12 राज्यों और 2 केंद्र शासित प्रदेशों से गुजरेगी। यात्रा को लेकर राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि rahul gandhi ने भारत की एकता के लिए लड़ने का संकल्प लिया है। bharat jodo yatra देश को एकजुट करने और शांति और सद्भाव का संदेश फैलाने के लिए है।
आइए हाथ मिलाएं और एक साथ मार्च करें। तटीय शहर कन्याकुमारी में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने bharat jodo yatra की भव्य तैयारियां की थी। हर जगह पोस्टर लगे हैं जिनमें तमिल भाषा में rahul gandhi आपका स्वागत है और bharat jodo yatra लिखा है। महात्मा गांधी मंडप तक झंडे और रंग बिरंगे कागजों से सजावट की गई है, जहां तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने कांग्रेस नेता rahul gandhi को खादी से बना ध्वज दिया। rahul gandhi ने इस ध्वज को सेवा दल के कार्यकर्ताओं को सौंप दिया, जो कन्याकुमारी से कश्मीर तक 3570 किलोमीटर लंबी यात्रा का प्रबंधन कर रहे हैं। हालांकि rahul gandhi 8 सितंबर की सुबह इस यात्रा में शामिल होंगे। यात्रा शुरू होने से पहले rahul gandhi तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर पहुंचे थे, जहां उन्होंने अपने पिता और पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को याद किया था। उन्होंने ट्वीट करके लिखा था, नफरत और बंटवारे की राजनीति में मैंने अपने पिता को खो दिया, मैं अपने प्यारे देश को इसमें नहीं खोऊंगा। प्यार नफरत को जीत लेगा, आशा डर को हरा देगी, हम सब मिलकर मात देंगे। bharat jodo yatra से पहले कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल और जयराम रमेश ने पार्टी के वरिष्ठ नेता और यात्रा संगठन समिति के प्रभारी दिग्विजय सिंह के साथ तैयारियों का जायजा लिया था। यात्रा को लेकर देशभर में कांग्रेस कार्यकर्ताओं में काफी जोश है। इस यात्रा का मकसद भारत को एकजुट करना है, जो आर्थिक असमानताओं, सामाजिक ध्रुवीकरण से टूट रहा है।
कांग्रेस की bharat jodo yatra बीजेपी के लिए खतरे की घंटी बजा रही है, क्योंकि कांग्रेस को इस यात्रा की जरूरत भी बीजेपी सरकार की खराब नीतियों के चलते ही पड़ी, जिसके बारे में rahul gandhi ने रामलीला मैदान में जिक्र किया था। लेकिन बावजूद इसके बीजेपी सरकार की मनमानी बदस्तूर जारी है और आज रेलवे की जमीन को लेकर सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। क्या है फैसला, देखिए रिपोर्ट में।
रेलवे की जमीन पर निजी उद्योगपतियों की लंबे समय से नजर थी। आमतौर पर रेलवे स्टेशन शहर के केंद्र में होते हैं और इनकी जमीन बेशकीमती होती है और अब सरकार ने इस जमीन को निजी हाथों में सौंपने की तैयारी कर ली है। इसके लिए पीएम गति शक्ति फ्रेमवर्क पर काम तेज कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आज हुई मंत्रिमंडल की बैठक में पीएम गति शक्ति फ्रेमवर्क को लागू करने को लेकर मंजूरी दे दी गई है, जिसमें अब रेलवे की जमीन को लंबे समय के लिए पट्टे पर दिए जाने का रास्ता साफ हो गया। इस नीति को 90 दिनों में लागू कर दिया जाएगा। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि योजना के लिए रेलवे की नई लैंड पॉलिसी को संयोजित करने के लिए रेलवे मंत्रालय के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। इसमें कार्गो से संबंधित गतिविधियां हैं, पब्लिक यूटिलिटी, इसके लिए रेलवे के एक्सक्लूसिव इस्तेमाल में संशोधित किए गए हैं। उन्होंने दावा किया है कि ये संशोधन रेलवे की भूमि नीति में बुनियादी ढांचे को और अधिक कार्गो टर्मिनल के एकीकृत विकास को बढ़ावा देगी। ठाकुर ने बताया कि इस संशोधन में प्रतिवर्ष भूमि के बाजार मूल्य के 1.5% की दर से 35 वर्ष की अवधि तक कार्गो के लिए और कार्गो से संबंधित गतिविधियों के लिए रेलवे की भूमि की लॉन्ग टर्म लीजिंग का प्रावधान किया गया है। उन्होंने दावा किया अगले 5 वर्षों में 300 से ज्यादा पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल विकसित किया जाएगा, जिससे 1,25,000 से ज्यादा रोजगार के अवसर तैयार किए जाएंगे।
इसके अलावा शिक्षा को लेकर भी कैबिनेट ने बड़ा फैसला किया है और स्कूलों की स्थापना के लिए पीएम श्री योजना शुरू करने को मंजूरी दी गई है। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि देश के चौदह हजार से अधिक केंद्रीय और नवोदय विद्यालयों को मजबूत बनाते हुए पीएम श्री स्कूल के रूप में विकसित किया जाएगा।
सरकार अब रेलवे की जमीन निजी हाथों में सौंपने की तैयारी कर रही है, जिसको लेकर जाहिर है कि विपक्ष सरकार पर हमलावर होगा, क्योंकि विपक्ष का आरोप है कि सरकार निजीकरण को बढ़ावा दे रही है। अब सरकार की नीतियों से तंग आकर पहले nitish kumar ने बीजेपी का साथ छोड़ा और अब बीजेपी विरोधी माहौल बनाने में जुट गए हैं, जिसके लिए नीतीश तीन दिन से दिल्ली में हैं। विपक्ष के दिग्गज नेता शरद पवार के साथ आज nitish kumar ने मुलाकात की। मुलाकात के बाद nitish kumar ने फिर दावा किया कि वो पीएम पद के उम्मीदवार नहीं हैं। शरद पवार पहले से ही अपनी उम्मीदवारी को खारिज कर चुके हैं। यहां तक कि विपक्षी दल तो उन्हें राष्ट्रपति चुनावों में भी उम्मीदवार बनाना चाहते थे, लेकिन पवार ने साफ कर दिया कि अब किसी पद की उनके अंदर इच्छा नहीं है, लेकिन विपक्षी एकता के लिए वो काम करते रहेंगे। दूसरी तरफ nitish kumar अब तक कांग्रेस सांसद rahul gandhi, सीपीएम महासचिव सीताराम येचुरी, सपा के मुलायम सिंह यादव, अखिलेश यादव, जेडीएस के कुमार स्वामी, दिल्ली के सीएम और आप संयोजक सहित तमाम नेताओं से मिल चुके हैं। पवार के साथ हुई मुलाकात के बाद nitish kumar ने कहा, हमारे बीच बहुत अच्छी बातचीत हुई। आज बीजेपी को रोकना बहुत जरूरी है, वो कोई काम नहीं कर रही है। मैं बस इतना चाहता हूं कि ज्यादातर विपक्षी दल एकजुट हो जाएं। अगर विपक्ष एकजुट हो जाता है तो ये देश हित में होगा, हमारा निजी कुछ भी नहीं है। नीतीश ने कहा कि सभी पार्टियों से बात की तो बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। देश को कब्जा करने की कोशिश हो रही है, बीजेपी सिर्फ प्रचार में लगी हुई है। अपनी यात्रा को लेकर उन्होंने कहा कि वो कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से भी मुलाकात करना चाहते थे, लेकिन अभी वो विदेश में हैं। जैसे ही वो वापस लौट कर आएंगी, उनसे मिलने के लिए विशेष रूप से दिल्ली आएंगे। nitish kumar ने आज शरद पवार से मुलाकात की। मुलाकात के बाद एक बार फिर नीतीश ने मोदी सरकार पर निशाना साधा। नीतीश विपक्ष को एकजुट करने में लगे हैं और बीजेपी विपक्ष को परेशान करने की कोशिश में लगी हुई है और इसके लिए सरकार जांच एजेंसियों का इस्तेमाल कर रही है। आज देश के तीन गैर बीजेपी शासित राज्यों में जांच एजेंसियां पहुंच गईं। विपक्ष के आरोपों के मुताबिक जांच एजेंसियां केंद्र के इशारे पर काम करती हैं, क्योंकि इन एजेंसियों के निशाने पर सिर्फ वो लोग हैं जो केंद्र की मुखालफत करते हैं। और ऐसा ही कुछ आज देखने को मिला जब तीन राज्य केंद्रीय जांच एजेंसी की रडार पर आ गए। लेकिन इनमें खास बात ये थी कि ये तीनों राज्य गैर बीजेपी शासित राज्य हैं। बता दें कि आज राजस्थान, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ में छापेमारी का दौर चला। राजस्थान और छत्तीसगढ़ में जहां IT की एंट्री हुई तो वहीं पश्चिम बंगाल में सीबीआई पहुंच गई। राजस्थान में सीएम गहलोत के करीबी मंत्री राजेंद्र यादव के तिरपन ठिकानों पर IT ने छापेमारी की, तो वहीं छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर, रायगढ़, बिलासपुर समेत कई जिलों में IT की टीम ने दबिश दी है। मिली जानकारी के मुताबिक लोहा कारोबारी, रियल एस्टेट कारोबारी, ट्रांसपोर्ट व्यवसायी और शराब कारोबारी समेत कई ठेकेदारों के करीब दस से ज्यादा ठिकानों पर IT की टीमों ने छापा मारा है। रायपुर में लाबिस्टा, ऐश्वर्या किंगडम और उरला समेत रायगढ़ के फ्रेंड्स कॉलोनी में IT टीमों ने दबिश दी है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में कोयला घोटाला मामले में कानून और श्रम मंत्री मलय घटक के घर सीबीआई पहुंची। हालांकि अभी जांच एजेंसियों के हाथ कुछ खास नहीं लग सका है, लेकिन छत्तीसगढ़ में हुई छापेमारी पर सीएम भूपेश बघेल की प्रतिक्रिया आई है।
उन्होंने तंज कसते हुए कहा, मैंने तो पहले ही बोला था कि राज्य में जल्द ही IT के छापे लगने वाले हैं। अभी तो सिर्फ IT आई, अभी उनके पीछे पीछे ईडी भी आएगी। दरअसल भूपेश बघेल ने कुछ दिन पहले कहा था कि छत्तीसगढ़ में बहुत जल्द छापे पड़ने वाले हैं, क्योंकि उन्होंने झारखंड सरकार की मदद की और उनके विधायकों को यहां रुकने दिया और अब उनकी भविष्यवाणी सही हो गई और राज्य में जांच एजेंसियां पहुंच गईं। अब देखना होगा कि भूपेश के बाद इन मामलों में और किसकी प्रतिक्रिया आती है। राजस्थान, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ तीनों जगह आज छापेमारी का दौर चला, जिसको लेकर भूपेश बघेल ने पहले ही भविष्यवाणी की थी। उन्होंने कहा था कि झारखंड सरकार की मदद की है, इसलिए जल्द ही उनके राज्य में छापे पड़ेंगे। अब इनके आरोपों में कितनी सच्चाई है ये बता पाना तो मुश्किल है, लेकिन झारखंड में मची उथल-पुथल अभी भी थमी नहीं है।
झारखंड में जब से खनन लीज का मामला सामने आया है, तब से सूबे की सियासत गर्मा रही है। जहां एक तरफ जेएमएम अपनी सरकार को बचाने में जुटी है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ऑपरेशन लोटस चलाने की फिराक में है। बीजेपी की नापाक साजिशों के बीच सत्तारूढ़ दल को राज्यपाल रमेश बैंस के फैसले का इंतजार है, लेकिन वो अभी तक रांची नहीं लौटे हैं। वहीं सत्ताधारी दल जेएमएम के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने पूरे मामले पर कहा कि पिछले कुछ दिनों से राज्य में राजनीतिक प्रदूषण फैला हुआ है, ये लोकतंत्र के लिए खतरा है। इसी के साथ ही मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा कि अब जो राजभवन अपनी चुप्पी तोड़े, अब तो सरकार ने साबित कर दिया है कि उनके पास बहुमत है। चुनाव आयोग की तरफ से सीएम की सदस्यता पर अपनी राय दिए चौदह दिन बीत गए। राजभवन पूरी तरह से इस मामले पर शांत बैठा है। राज्यपाल को इशारों ही इशारों में घेरने के साथ ही जेएमएम ने बीजेपी सांसद पर बड़ा आरोप लगाया है। जेएमएम महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि चुनाव आयोग पर बीजेपी का कब्जा है। बीते दिनों सीएम हाउस से चुनाव आयोग को बीजेपी की एक शिकायत पर स्पष्टीकरण भेजा गया। जेएमएम का आरोप है कि ये गोपनीय दस्तावेज था जिसे गोंडा सांसद ने अपने TWITTER अकाउंट पर पोस्ट कर दिया है। ऐसे में हेमंत सोरेन की पार्टी ने चुनाव आयोग से मांग की है कि वो इस मामले में अपनी स्थिति स्पष्ट करे। सीएम को भेजा गया गोपनीय डॉक्यूमेंट प्राइवेट हाथों में कैसा गया? सुप्रिया भट्टाचार्य ने कहा कि अगर चला भी गया तो वो इसके लिए जिम्मेदार लोगों पर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई करें। अब जेएमएम ने राज्यपाल से लेकर बीजेपी और चुनाव आयोग पर सरकार को गिराने की साजिश रचने का आरोप तो लगा दिया, लेकिन देखना होगा कि अब राज्यपाल क्या फैसला सुनाते हैं।
राज्यपाल रमेश बैस अभी तक रांची नहीं लौटे हैं, जिससे हेमंत सोरेन की विधायकी को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं हो पा रही है। वैसे स्थिति तो हिजाब मामले पर भी अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाई है। मामले में आज फिर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, तो क्या कुछ हुआ सुनवाई के दौरान, आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। छात्राओं को हिजाब पहनने की अनुमति दी जाए या नहीं, ये फैसला अब सुप्रीम कोर्ट को करना है। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस हेमंत गुप्ता और जस्टिस सुधांशु धूलिया की बेंच इस मामले में सुनवाई कर रही है। मामला कर्नाटक के स्कूलों में छात्रों के हेड स्कार्फ पर रोक से जुड़ा है, जिसे हिजाब मानते हुए स्कूल ने छात्राओं को पहनने की अनुमति नहीं दी है। इसे लेकर याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट में पेश वकील देवदत्त कामत ने दलील दी है। सरकारी आदेश में कहा गया है कि हिजाब को प्रतिबंधित करने से धर्म का पालन करने के अधिकार का उल्लंघन नहीं होगा।
मामला कॉलेज विकास समितियों पर छोड़ दिया है। अगर शक्तिशाली राज्य पहले से ही ऐसा कहता है तो सीडीसी के पास हिजाब पर प्रतिबंध लगाने के अलावा और कोई विकल्प नहीं है। सरकार के आदेश को हम नुकसानदायक नहीं कह रहे, लेकिन इससे संविधान के अनुच्छेद 19, 21 और 25 के तहत छात्राओं के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। भारत सकारात्मक धर्मनिरपेक्षता की पैरवी करता है, इसलिए सरकार को याचिकाकर्ताओं को यूनिफॉर्म के अलावा हेडस्कार्फ पहनने की अनुमति देनी चाहिए। सुनवाई के दौरान कामत ने कहा कि अमेरिका, ब्रिटेन, दक्षिण अफ्रीका जैसे कई दूसरे देशों में महिला छात्रों को स्कार्फ लगाने की इजाजत दी गई है, जिस पर कोर्ट ने कहा कि हम यहाँ इस बहस में नहीं पड़ना चाहते कि दूसरे देश में क्या हो रहा है। हम अमेरिका और कनाडा से अपने देश की तुलना कैसे कर सकते हैं? हम बहुत रूढ़िवादी हैं। जबकि कामत ने कहा कि हम यूनिफॉर्म को चुनौती नहीं दे रहे हैं, ड्रेस कोड है तो इसका पालन होना चाहिए। हम कोर्ट की इस टिप्पणी को स्वीकार करते हैं कि कोर्ट में कोई वकील जीन्स पहनकर नहीं आ सकता। हम यहाँ अपनी दलील देते समय भी ड्रेस में हैं। और बुलेटिन के आखिर में बात भारत में लॉन्च हो रही क्रिप्टो करेंसी की। क्रिप्टो करेंसी को लेकर सरकार की नीति में बड़ा बदलाव आता दिख रहा है। शुरुआत में क्रिप्टो करेंसी पर जहां पूरी तरह से प्रतिबंध लगा हुआ था, वहीं अब आरबीआई खुद अपनी क्रिप्टो करेंसी लेकर आने वाली है। इसे लेकर आरबीआई के डिप्टी गवर्नर ने बड़ी बात कही है। तो कब तक आ जाएगी भारत की क्रिप्टो करेंसी, देखिए ये रिपोर्ट। भारत जल्द ही अपनी क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करने वाला है। इसमें सालों का या महीनों का वक्त नहीं, बस सप्ताह का समय बचा हुआ है। इसी साल भारत अपनी क्रिप्टो करेंसी यानी डिजिटल मुद्रा लाने वाला है। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर टी रविशंकर ने कहा कि केंद्रीय बैंक इस साल पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर अपने डिजिटल करेंसी लॉन्च करेगा। हालांकि उन्होंने ये साफ कर दिया कि करेंसी नोट का प्रचलन बंद करने की कोशिश नहीं की जाएगी, बल्कि पहले की तरह ही करेंसी नोट प्रचलन में रहेंगे। हम कैशलेस समाज का लक्ष्य निर्धारित नहीं कर रहे हैं, बल्कि ग्राहकों को सुविधा उपलब्ध करा रहे हैं। उनके पास अब दोनों तरह के विकल्प होंगे। वो डिजिटल करेंसी भी अपने पास रख सकता है, लेकिन क्रिप्टो करेंसी पर टैक्स भी देना होगा। एक अप्रैल से डिजिटल करेंसी पर 30% टैक्स लगा दिया गया है। इसमें क्रिप्टो करेंसी, एनएफटी सहित हर तरह के वर्चुअल एसेट्स शामिल हैं। क्रिप्टो एसेट्स बेचने पर एक प्रतिशत टीडीएस भी कटेगा। केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण ने वित्त वर्ष 2022-23 का बजट पेश करते हुए ही इस टैक्स का ऐलान किया था। ऐसे में अगर क्रिप्टो करेंसी में निवेश करते हैं और बाद में उसे बेचते हैं तो इस स्थिति में आपको 30% टैक्स का भुगतान करना होगा। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर टी रविशंकर ने कहा कि देश में डिजिटल पेमेंट में उछाल आया है। ये हर साल 40 से 50% की दर से बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि आरबीआई की चिंता डेटा की गोपनीयता की रक्षा करने की है और इसके लिए सख्त कदम उठाए गए हैं। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।